देखिए दोस्तों, भोजपुरी इंडस्ट्री में आजकल एक नया ट्रेंड जोर शोरों से चल रहा है, जिसका नाम है खोद खोद के खोद खोद के vivad।
हमारा घेवड़ा फर्क ना पड़ेला, हमार काम हम खोदल, हम खोद देले बानी। अब जकरा बर्दाश्त करे के बा उ कह ले।
अब दूसरी इंडस्ट्री को आप देखेंगे तो वहाँ पर काम से टक्कर दिया जाता है, कलाकार एक दूसरे को काम से कंपेयर करते हैं, लेकिन हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री में काम कम और vivad ज़्यादा वाला हथकंडा अपनाया जा रहा है। और हो भी क्यों ना, जब पब्लिक को भी vivad का स्वाद लग ही चुका है, लोग आग गड़ा गड़ा के और अपना पूरा वन जीबी का डेटा और इतने वैल्यूएबल अपने समय को ख़त्म करके इन यूट्यूबर्स की भरपूर कमाई करवाते हैं। तो भाई क्या ही बुरा है, बिहार में आइए, दो रुपए की माइक उठाइए, कुछ एजुकेशन की ज़रूरत नहीं है और ना ही कुछ नॉलेज की ज़रूरत है। नॉलेज तो छोड़िए महाराज, अगर आपको शुद्ध हिंदी भी बोलने नहीं आएगा ना तो भी चलेगा, आपको सही से इंटरव्यू लेने वाले के सामने खड़ा होने नहीं आएगा तो भी चलेगा। बस यहाँ एक दूसरे के विरोधी टीम या कलाकार के ऊपर तीन से चार क्वेश्चन बना के लाइए और देखिए आप रातों रात कैसे वायरल हो जाते हैं। चलिए, लेकिन एक चीज़ समझते हैं यहाँ पर कि क्या इस कंट्रोवर्सी की असली जड़, असली वजह ये यूट्यूबर्स ही हैं। तो जब आप चीज़ों को जड़ से समझेंगे ना तो आपको सब क्लियर दिखाई देगा। आजकल जोर शोर से गानों का launching event चालू है, पर क्या आपने नोटिस किया कि इन सभी launching event में और खासकर खेसारी जी के इवेंट में जितनी चर्चा उस गाने पर नहीं होती है, उससे ज़्यादा चर्चा Pawan Singh के ऊपर होगी, हर इंटरव्यू में, हर बयान में। और फिर ये महानुभाव क्या कहते हैं कि मैं आप लोगों की रोजी रोटी चलाता हूँ। अरे महाराज, आप रोजी रोटी इन यूट्यूबर्स की नहीं चलाते, आप खुद की चलाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जब पब्लिक की नज़र में मुझे बने रहने के लिए vivad जरूरी है, और वो vivad कहाँ से मिलेगा, जब Pawan Singh को लेकर विवादित बयान देंगे तभी ना।
अवजबे ना ओकर बाद और का।
देखिए, हम बताएं या ना बताएं, पर ये पूरी भोजपुरी सुनने वाले श्रोता जानते हैं कि कौन किसको खोदता है, लेकिन फिर भी ये कहते हैं कि
हम कहें कि कहाँ बड़ो सरे, फिल्मों के गाने मेरे ही बढ़िया होते हैं।
आप खुद को सबसे बड़ा सुपरस्टार मानते हैं तो ज़रा सा उस स्टारडम का लिहाज तो कीजिए और जबान पर कंट्रोल कीजिए, नहीं तो जो आप बकबक करते हैं ना कि मेरी लड़ाई साउथ और बॉलीवुड से है, तो लिख के ले लीजिए कि आने वाले समय में अगर यही हालात रहा तो बॉलीवुड और साउथ तो दूर की बात है, भोजपुरी में भी टक्कर देने के लायक आप नहीं रह जाएंगे। और सिंगिंग लाइन में तो आपका स्तर गिर ही रहा है, जिसका कारण यही है, अधिकतर कारण कंट्रोवर्सी ही है। तो प्लीज़ बुरा लगे तो माफ़ कीजिए, लेकिन क्या आपका मुंह बिना Pawan Singh को टारगेट किए नहीं खुलता है? अगर बोलने का मतलब यही होता है, आप बोलते हैं कि Pawan Singh को बोलने नहीं आता, मुझे बोलने आता है तो मैं बोलता हूँ, अगर वाकई में बोलने का मतलब यही होता है तो मत बोलिए महाराज, हाथ जोड़ के विनती है, आप चुप रहिए, थोड़ा सा थोड़ा सा मुँह पे जबान दीजिए, इतना कौन बोलता है। अरे महाराज, आप लोग इतना मतलब गिरा रहे हैं भोजपुरी इंडस्ट्री को कि आप लोगों का नाम लेने से भी कभी-कभी शर्म आने लगता है कि आप लोग हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री के कलाकार हैं, सुपरस्टार हैं। कंटिन्यू vivad, हर रोज़ इंटरव्यू, हर रोज़ लाइव, हर रोज़ टारगेट, फिर आप बोलते हैं कि मैं रिप्लाई देता हूँ। अपने दिल पर हाथ रखकर सोचिए आप लोग कि किस गर्त में लेके जा रहे हैं आप लोग भोजपुरी को। So please stop this, it's going over now.